काम निपटाकर मैं जब सब्जी लेने गई तो आंटी के पास बहुत सारी बिल्कुल फ्रेश सब्जियाँ आई हुई थी, तो देखकर मन खुश हो गया। आंटी भी बड़े अच्छे मूड में बैठी थी, आंटी बहुत खुश थी कि आज मेरी वीडियो बन रही है। तो आंटी रोज़ बोलती थी कि मेरी भी वीडियो बनाओ। तो देखिए कितनी फ्रेश सब्जियाँ आ गई हैं। तो यहाँ पे आज मैं बनाऊँगी gajrela. तो गाजर ले लेते हैं क्योंकि सबसे फ्रेश मुझे गाजर ही लग रही है, उसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। जो पहले गाजर आ रही थी उसका कलर अच्छा नहीं था, लेकिन अब की बार में बहुत अच्छी मिली है। तो यहाँ पे गाजर ले लेते हैं और आज बनाएंगे gajrela. घर पे आज हस्बैंड फ्री है, उनको लगाते हैं उनकी जॉब पे। तो यहाँ पे मैंने हस्बैंड को बोला कि मुझे गाजर को कद्दूकस करके दो। पहले उन्होंने धो लिया, छील लिया, फिर कद्दूकस करके मुझे दिया कि चलो gajrela बनाओ। मेरे, मेरे भाई ने आना था भाई दूज पे, मैं gajrela बना रही हूँ, तो इसलिए आपके साथ भी मैं शेयर कर रही हूँ। तो गाजर को कद्दूकस करके मैंने कढ़ाई में डाल लिया था, कढ़ाई में ही कद्दूकस कर लिया था दरअसल ये। और इसके अंदर अब डाल देंगे दो चम्मच घी के। ये देसी घी डाला है मैंने, इसमें हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे गाजर को। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा और गाजर का जो हलवा होता है उसको बिल्कुल स्लो स्लो बनाया जाए तो बहुत ही टेस्टी बनता है। घी को मिक्स करते हुए हम दो से तीन मिनट इसको भून लेते हैं अच्छी तरह। भूनने के बाद अब इसके अंदर डाल लेंगे दूध। यहाँ पे मैंने दो गिलास यानी कि तकरीबन सात सौ एम एल के करीब दूध डाला है और दूध डालने के बाद इसको अच्छी तरह कुक करेंगे इसके साथ, जब तक गाजर हमारी अच्छी तरह सॉफ्ट नहीं हो जाती है। यहाँ पे तकरीबन डेढ़ किलो गाजर बच गई है साफ़ करने के बाद। मैं दो किलो लेके आई थी, तो डेढ़ किलो गाजर का मैंने कद्दूकस किया था। तो यहाँ पे मैं दूध कम डाल रही हूँ, मैंने खोया डालना है। अगर आपने खोया नहीं डालना है तो तकरीबन आप दो से तीन किलो दूध इसमें डालिएगा और अच्छी तरह कुक कीजिएगा। अब यहाँ पे हमने डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाल दी है। दो किलो गाजर में डेढ़ सौ ग्राम चीनी मेरे लिए सफिशिएंट है। अगर आपको कम लगे तो आप थोड़ा सा मीठा तेज कर सकते हैं। तो इसको डालकर आप पकाएंगे। बिल्कुल लो से मीडियम फ्लेम पे मैं इसको कुक कर रही हूँ ताकि जो गाजर है बहुत ही अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल लेते हैं। मैंने काजू और यहाँ पे किशमिश डाली है। अभी मेरे पास खोआ है, ये मैंने घर का बनाया हुआ खोया है, ये ढाई सौ ग्राम खोया है। एक किलो दूध में से तकरीबन हमारा ढाई सौ ग्राम खोया निकलता है। तो आप समझ लीजिए कि मैंने दो किलो दूध डाला है। आप दो किलो दूध डालेंगे तो आपका gajrela बहुत ही अच्छा क्रीमी सा बनकर तैयार होगा। क्योंकि एक किलो का तो मैंने खोया ही निकाल लिया था, साढ़े सात सौ एम एल के करीब मैंने दूध वैसे डाल दिया है, तो ये दो किलो के करीब ही हो गया है। तो आप इसको दो किलो दूध में कुक करेंगे तो सेम ऐसा ही क्रीमी सा gajrela बनकर तैयार होगा। gajar ka halwa सर्दियों में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है और घर में ये बार-बार बनता ही है। कभी भी कोई गेस्ट आए या फिर अपना खाने का मन हो तो बनता ही बनता है। मेरे भाई ने आना है भाई दूज पे, तो उसके लिए मैं ये बना रही हूँ। तो देखिए कितना ये अच्छा सा बन चुका है, दूध इसका बिल्कुल ख़त्म हो गया है और जो खोया है वो अच्छी तरह इसमें मेल्ट हो गया है। मैंने बहुत ज़्यादा घी भी नहीं डाला है क्योंकि हम हेल्दी वे से बना रहे हैं। कई लोग इसमें बहुत ज़्यादा घी डाल लेते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ। बहुत ही अच्छा सा और टेस्टी सा ये gajrela हमारा बन जाता है और धीरे-धीरे इसको हम कुक करते रहेंगे।
अब लीजिए ये हमारा gajrela बन गया है। अब मैं लास्ट में डाल रही हूँ इलायची का पाउडर। आप इलायची को क्रश करके भी डाल सकते हैं। मैंने पाउडर बना के रखा हुआ है तो आधा चम्मच मैंने इसके अंदर डाल दिया है। इलायची से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा। तो gajrela हमारा बिल्कुल और तैयार है खाने के लिए। आप इसको अच्छी तरह सुखा लीजिए, इसमें दूध और पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। आप इसको स्टोर करके रखेंगे 10 से 15 दिन के लिए ये ख़राब नहीं होता है। तो मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ, रख लेती हूँ फ्रिज में स्टोर करके, जब भी कोई आए उसको खिलाती हूँ तो उनको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बहुत ही टेस्टी सा ये gajrela बनकर तैयार हुआ है। आप भी बनाइए, जब भी आपके घर पे गेस्ट आएँ या फिर आपका खाने का मन हो तो झटपट से बनने वाली ये रेसिपी है। अगर दूध के साथ बनाते हैं तो बहुत सारे घंटे लगते हैं, लेकिन अगर आप खोए के साथ बनाते हैं तो कम टाइम लगता है। अगर आपके पास खोया नहीं है तो यहाँ पे आप डेढ़ कप मिल्क पाउडर डाल सकते हैं, उससे भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब आपकी चॉइस है, आप दूध डालिए, खोया डालिए या फिर मिल्क पाउडर डालिए, gajrela आपका बहुत बढ़िया बनेगा। और आप हमें एक चीज़ बताइएगा कि आप gajar ka halwa kaise banate हो, दूध के अंदर बनाते हो कि खोए के साथ बनाते हो? एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपके एक कमेंट से हमें पता चलेगा कि आप हमारे साथ कितना जुड़े हुए हैं, आप हमारी वीडियो कितना देखते हैं। Thank you for watching this video. आगे मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।